नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। काफ़ी दिनों के बाद आज हम लेके आए हैं एक स्पेशल वीडियो, थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। एक ऐसी एसेसरीज है जिसके थ्रू आप अपनी जो लॉन्ग राइड्स है उनको थोड़ा सा कंफर्टेबल बना सकते हैं। मतलब कि मैं बात करने जा रहा हूँ इसकी। तो दरअसल ये क्या है, ये है यहाँ पे rain shoe cover. जैसे अपना रेनकोट होता है सेम उसी टाइप से ये है हमारे पास जूतों का रेनकोट। कहने का मतलब है कि जो waterproof शूज़ आते हैं वो काफ़ी महंगे आते हैं, उनकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया होती है कई बार। लेकिन हालात ऐसे होते हैं कि हमारे पास बजट होता है थोड़ा सा लिमिटेड, तो ऐसी सिचुएशन में काम आते हैं ये shoe cover. Shoe cover के अंदर आपको क्या क्या मिलता है, ये है यहाँ पे XXL size. तो जो ये पैक है इसके अंदर हमको क्या क्या मिलता है, ये दो स्ट्रेप्स मिलते हैं। ये कैसे लगते हैं मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो ये जो है ये कंपनी यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये कंपनी है यहाँ पे चेकर्स फ्लैग की। जैसे कि मेरा साइज़ यहाँ पे 8 है तो मैंने यहाँ पे XXL जो है shoe cover मंगाया है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखते हैं ये shoe cover. तो ये जो मटेरियल है, यहाँ मटेरियल की मैं बात करूँ तो ये PVC material है। ये देखो बिल्कुल शाइनी, जो आपने छत्ता नहीं आता कि छाता, जो छाता आता है ये उसी का मटेरियल है ऑलमोस्ट। और यहाँ पे इस साइड यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है checkered flags की। और इसी तरह यहाँ पीछे की साइड अच्छा खासा स्टिकर दिया हुआ है जो कि बहुत अच्छे से चमकने वाला है। नीचे के सोल की बात करें तो बिल्कुल लचीला सोल है, ये देखिए बिल्कुल मतलब बहुत ही पतला सोल है। और यहाँ पे काफ़ी स्ट्रेचेबल है, स्ट्रॉन्ग मटेरियल लगता है देखने में। तो कि इसको ट्राई करके देखेंगे तो पता लगेगा। यहाँ इस साइड ये हुक दिया हुआ है जिसके थ्रू ये जो इसके थ्रू जो ये वाला स्ट्रेप है ये यहाँ से इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा यहाँ से, और अदर एंड से होता हुआ दूसरी साइड कनेक्ट हो जाएगा। इसको अभी हम आपको शूज़ पे लगा के दिखाएंगे। इसके अलावा यहाँ जैसे फ्रंट है, फ्रंट में कुछ भी थिक नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट एकदम पतला सा है। और यहाँ पे एक जिप दी हुई है, जिप के चारों तरफ यहाँ पे अच्छी खासी कोई भी स्टिच वगैरह कुछ नहीं है। ये गर्म करके जो इसका मटेरियल है उसी को शायद गर्म करके या कुछ इस टेक्निक से यहाँ पे सिलाई करी हुई है। यहाँ पे ये दो स्टेप्स दिए हुए हैं ताकि इसको खींच के हम टाइट कर सकते हैं। अंदर से मैं दिखा दूँ तो यहाँ देखिए आप फ्रंट के अंदर ये पूरा एक पोर्शन है जहाँ पे थोड़ी सिलाई करी हुई है और इसके अंदर कुछ इस तरह से अंदर झांका जाए तो ये देखिए अंदर की साइड कुछ इस तरह से है। अब इसकी क्यों ना टेस्टिंग कर ली जाए रियल वर्ल्ड के अंदर आखिर कैसा काम करता है। तो यहाँ पे ये है मेरे शूज़ और अभी मैं इनको ट्राई करके देखता हूँ। मेरे शूज़ हैं, मैं इसको एक बार ऐसे ही पहन लेता हूँ विदाउट कुछ। अभी मेरे नॉर्मल शूज़ हैं जो कि 8 नंबर के शूज़ हैं। अभी इसके ऊपर मैं पहन डाल लेता हूँ अपने जो ये चेकर्स फ्लैग के जो shoe cover है वो।
तो कुछ इस तरह से जाएंगे ये, काफ़ी कंफर्टेबल आ गए हैं। ध्यान रहे अगर आपके पास इस टाइप से छोटे शूज़ हैं तो बड़े आसानी से आ जाएंगे, लेकिन आपके पास जो बड़े शूज़ आते हैं लाइक जिनका कि यहाँ से हील ऊंची है और यहाँ तक वो हैं, तो थोड़ा सा उनमें दिक्कत आएगी। तो इसको ऐसे क्लोज़ कर देना है, इसको खींच लेना है। खींचने के बाद यहाँ पे ये जो है ना, इसको दबा के सेट कर देना है ऐसे खींच के। इससे क्या है, टाइट हो जाएंगे। देखिए ये इस तरह से यहाँ से बिल्कुल सील हो जाएंगे, टाइट हो गए हैं। इसके बाद क्या करना है, ये जो स्टेप है इसको यहाँ पे लगाना है एक को, जो दूसरा एंड है उसको यहाँ जो दूसरी साइड है यहाँ पे इसको लगा देंगे। तो इस तरह से ये यहाँ पे पैक हो जाएगा, काफ़ी बढ़िया पैक हो चुका है। सेम ऐसा ही दूसरा है उसको भी हम लगा देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये इस तरह से आ चुके हैं। साउंड के चक्कर में क्या है कि फ़ैन ऑफ करके करना पड़ रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा। तो चलिए अब फटाफट इनको चलते हैं और टेस्ट करके देखते हैं कि आखिर इनका जो waterproof टेस्ट है वो किस टाइप से है, और इनको बाइक के ऊपर पहनने में मतलब किस टाइप से इनको पहन के राइडिंग करने में क्या क्या तकलीफ़ आ सकती है आपको और कितना कंफर्टेबल है राइडिंग के दौरान। तो चलिए खोजते हैं इस चीज़। हम इसको पूरा पानी से फिल कर लेते हैं। तो अभी ये हो चुका है पानी से बिल्कुल फिल। तो मैं इसमें डाल देता हूँ ये मेरा शूज़, बिल्कुल ये यहाँ पे मैंने डुबो दिया है और मुझे 1% भी अंदर एहसास नहीं हो रहा कि हाँ पानी कहीं से जा रहा है क्या। अभी हाल फिलहाल तो कहीं भी नहीं जा रहा, फ्रंट में बिल्कुल अच्छे तरीके से है। ऐसे मैं दूसरे शूज़ को डालता हूँ। ये मैंने दूसरा शूज़ डाला है, मैंने एकदम शू की जितनी हाइट है उसके अकॉर्डिंग इसको डाल दिया है, फिर भी यहाँ पे अभी तक कुछ नहीं हुआ है इसको। अब दूसरा हम टेस्ट करके देखते हैं। ये देखिए इसके ऊपर से मैं यहाँ से पानी डालता हूँ। ऐसे होता है ना यहाँ पे कि भाई छत्ते पे जैसे गिरता है पानी, उस टाइप से यहाँ पे बिल्कुल पानी कुछ भी नहीं जा रहा अंदर। वाह, तो ये तो हो गई है यहाँ पे इसकी पानी के अंदर टेस्टिंग। अब मैं आपको थोड़ा सा बाइक के ऊपर, मतलब बाइक के ऊपर किस टाइप से ये लगने वाला है वो थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सब कुछ यहाँ पे टेस्टिंग हो चुकी है। अब यहाँ पे इसको ओपन करके देखते हैं कि क्या शूज़ गीले हुए हैं या नहीं हुए। तो यहाँ पे जो ये स्ट्रैप है ये गीला हुआ है ऑफ कोर्स। ओपन करने से पहले मैं एक बार बता दूं कि आखिर बाइक के ऊपर क्या सिचुएशन रहती है कि नीचे का हिस्सा है ये थोड़ा सा थिन पार्ट है जो कि आपके शूज़ के अकॉर्डिंग बिहेव करेगा। तो आप अगर कहीं राइड पे जा रहे हैं तो पहले इसके आदी हो जाइए, क्योंकि इससे आपको गियर शिफ्ट करने में थोड़ा सा अजीब सा महसूस होएगा। हाँ, तो इसको यूज़ करके आप पहले इसके आदी हो जाइए कि आखिर इसको चलाने में कैसा फील आता है। यहाँ से ये बिल्कुल पतला है तो लगातार जो गियर शिफ्ट करते रहेंगे तो यहाँ पे प्रेशर बनेगा। उसके बाद ये कितनी देर तक चलता है या नहीं चलता फ्यूचर में, यहाँ पे हो सकता है घिस घिस के फट जाए या क्या होगा, नो आइडिया। लेकिन हाँ, शार्प ऑब्जेक्ट से ये शायद कट जाएगा जिस हिसाब से मुझे इसकी क्वालिटी लग रही है। बाकी इसको टेस्ट करके देखेंगे तब पता लगेगा क्या है क्या नहीं है। हाल फिलहाल तो इसको ओपन करके देखते हैं कि क्या इसमें अंदर पानी गया है। तो जी हाँ, आप यहाँ तक देख सकते हैं यहाँ पे पानी गया है, दिख रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अंदर बिल्कुल पानी गया है, लेकिन ये शूज़ तक नहीं पहुँचा है। यहाँ पे ये पॉकेट है, इसी के अंदर ये देखिए सारा पानी रह गया है। अब मैं इसको उतारता हूँ तो यहाँ पे ये मेरा शूज़ है, देख लीजिए ये बिल्कुल भी यहाँ पे कहीं से भी गीला नहीं हुआ है। हाँ, जो पानी की ठंडक थी वो मुझे यहाँ पे, मैंने सॉक्स नहीं पहन रखे थे इसलिए मुझे ये ठंडा ठंडा महसूस हो रहा था। मुझे लग रहा था कि क्या पता है इसमें पानी आ गया। कुछ हद तक यहाँ पे क्वालिटी का हमें अंदाज़ा लग ही गया है। अभी भी इससे पानी निकल रहा है, ये देखिए। तो ये पानी अंदर वैसे तो नहीं गया, बाकी राइड करने पे पता चलेगा राइड के अंदर ये कैसा परफॉर्म करते हैं। ये मुझे अमेजन पे इतने रुपए के पड़े हैं। सबसे चीपेस्ट जो waterproof सेफ्टी शूज़ थे, राइडिंग बूट्स थे, वो अराउंड 3500 के अराउंड थे। तो यहाँ पे ये कोई रिव्यू वीडियो नहीं था, ये मेरे पास आए थे तो मैं इनको बता रहा था कि आखिर फिजिकल के अंदर कैसे लगते हैं, इनको यूज़ करके हम देखेंगे और ड्यूरिंग the ride इनका जो रिव्यू है हम आपको दिखाएंगे। तो आपको ये राइड के दौरान किस टाइप से परफॉर्म कर रहे हैं इसको जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको हमारे वीडियोज़ मिलते रहें। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।